नमस्कार किसान साथियों, आप देख रहे हैं Krishi Sansar यूट्यूब चैनल। मैं हूं आदर्श और मैं आज फिर आप लोगों के बीच में लाया हूं एक नए Poultry farm के इंटरव्यू को। और आप आज जानेंगे कि फार्म का मैनेजमेंट हम कैसे करते हैं और फार्म बनाने में कितनी लागत अनुमानतम इस समय आ जाती है और फार्म का उचित मैनेजमेंट कैसे करना चाहिए लोगों को। तो हम सीधे चलते हैं सर से, उनके बारे में जानते हैं और फिर अपने विषय पर आके आपसे और उनकी मुलाकात करवाते हैं। तो सर, सबसे पहले आप हमारे किसान साथियों को, जो दर्शक हैं हमारे, उनको अपना परिचय दीजिएगा।
जी। हमारा सबलू हाशमी है नाम भैया।
हाँ
और जो हम फार्म चला रहे हैं 8 महीने से, 8 महीने में हमारी लागत जो लगी थी कम से कम 10 से 12 लाख रुपए लगी थी।
जी। जी। जी।
उसके बाद हम सुगना पहले डीएम एग्रो चलाए थे भैया, फिर सुगना कंपनी चलाई। तो डीएम एग्रो में हमको थोड़ा फ़ायदा मिला। फिर सुगना कंपनी हमको आके कही कि जो है कि हमारी कंपनी से आप जुड़ जाएंगे तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा।
जी।
हम उसके बाद भैया जो है सुगना कंपनी से जुड़े और फिर फ़ायदा हमारा होने लगा।
जी। अच्छा, ये तो रहा मोटी मोटा आपका कम ये फार्म का कि आप 8 महीने से काम कर रहे हैं और किन कंपनियों से जुड़े हैं।
जी।
तो मैं जानना चाहूँगा कि ये जो फार्म आपका है या इस समय किस स्थान पर आप हम बैठे हैं, कम से कम दर्शकों को ये बारे में पता चले कि हम किधर हैं।
ए ए बलराम मऊ के स्थान पे आप बैठे हैं।
जी।
ग्राम सभा मलिकपुर है और बलराम मऊ गांव है,
जी। जी, और जिला सुल्तानपुर पड़ता।
जिला सुल्तानपुर, थाना गोसाईगंज।
जी। तो सर, सबसे पहले आप हमें हमारे किसान साथियों को ये बताइए कि आपने फार्म बनाने के बारे में कैसे सोचा और आपके दिमाग में ये आइडिया कैसे आया?
हम भैया फार्म बनाने के लिए इसलिए सोचे कि हमारे जो चच्चा हैं मास्टर जी, वो पहले से फार्म चला रहे थे।
जी। जी। जी।
उसने हमको राय मशवरा दिया कि एक फार्म आप भी बनवाइए, इसका लाभ आपको मिलेगा।
जी।
उसके बाद हमने भैया इसको बनवाया और चलाने लगा।
जी। जी। अच्छा, लागत के लिए आपने बैंक से कुछ मदद ली या फिर अपने ही लागत से आपने इसको
नहीं, हम अपनी लागत से सारा काम किए हैं भैया, सारा काम अपनी लागत से किए हैं।
सारा काम किया? जी।
हम किसी से कोई मदद नहीं लिए,
जी, आपने किसी से सलाह ली?
बस वही अपने चच्चा से लिया था बस।
अच्छा, जैसे सलाह ली थी आपने।
बस।
अच्छा, मैं देख रहा हूँ आप।
उनका नाम है निसार अहमद।
जी, उनका नाम निसार अहमद है।
जी।
जी, उनका हम बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, आपकी उन्होंने मदद की और आपने इतना अच्छा मैनेजमेंट किया है।
जी।
तो सर, मैं जानना चाहता हूँ कि आपके मैं फार्म पे देख रहा हूँ लोगों का जो ये वाटर का कनेक्शन है, इसके लिए उन्होंने पाइप लगा रखी है ऊपर से।
जी। जी। जी।
आपका मैं अंडरग्राउंड देख रहा हूँ और ऊपर आपको छड़ देख रहा हूँ, तो इसका क्या कारण है?
जी। इसका रीज़न ये है भैया, जैसे कि हम ये पाइप जो है अंडरग्राउंड है, इसमें जो है पानी ठंडी में गर्म चलेगा और गर्मी में जो है ठंडा होकर चलेगा।
हाँ हाँ। जी। जी। ठंडा होकर चले।
ये मट्टी के अंदर है पानी।
अच्छा, और ये छड़ का
छड़ भैया जो है कि इसकी मजबूती सपोर्ट के लिए है, ताकि जो है ना इधर हिले ना उधर हिले फार्म, चाहे तूफान आ जाए चाहे कुछ भी हो जाए।
सपोर्ट के लिए। जी। जी।
जो तार रहता है बार बार सड़ता है, टूटता है।
जी। जी सर,
एक बार इसको करा लीजिए, बाद में जो है झंझट खत्म हो गया।
झंझट।
अच्छा, आपका फार्म बनाने में आपने इसको जब शुरू किया था तो आपने कितनी लागत लगाई होगी उस टाइम?
जी।
और आप फार्मर हैं इसलिए आपको अभी भी मालूम है, अगर मैं एक नया फार्म बनाता हूँ तो फिलहाल अभी कितनी लागत लग जाएगी?
अगर भैया इस तरह के आप फार्म बनाएंगे तो आपका 10 से 12 लाख रुपए लगेगा, जैसे हम बनाए हैं।
जी। जी।
वस्तु बनाने के लिए आप जो 5 लाख, 6 लाख, 6.5 लाख, 7 लाख में आपका तैयार हो जाएगा इतना बड़ा फार्म।
जी। फिलहाल अभी बनाने का अगर हमारा मन हो तो?
अगर जैसे हम बनवाए हैं, ये RCC farm है, तो आपका 10 से 12 लाख रुपए लगेगा पर टाइम लागत लगेगी भैया।
हाँ। हाँ हाँ। इस प्रेजेंट टाइम में 10 से 12 लाख रुपए की लागत आ जाएगी। जी। अच्छा, आप ये मैं कुछ फार्मों पे देखा हूँ, खैर मैं जानता हूँ कि वो गलत करते हैं, लेकिन मैं आपसे क्वेश्चन करना चाहता हूँ कि हमारे दर्शकों को पता चले कि सच में है क्या। हमने देखा है कि कुछ लोग ये टीन का चद्दर लगाते हैं लागत बचाने के लिए या मजबूत रखने के लिए, तो आप सीमेंट का लगा रखे हैं, इसमें दोनों का अंतर क्या है?
जी। नहीं, हाँ, लागत बचाने के लिए ये सीमेंट वाला है भैया, ये ज़्यादा ज़्यादा कम से कम ठंडा करता है।
हाँ।
इसके ऊपर हम सरपत की जो है छवाई करा सकते हैं, ऊपर पानी चला देंगे रुकेगा।
जी।
अच्छा, टीना रहेगा, धीरे धीरे सड़ता जाएगा, वो जो है चूता जाएगा।
जी।
यही कारण है भैया, ठंड रखने के लिए।
इसीलिए आप ठंडे ठंडे रखने के लिए ये सजेस्ट करेंगे। और ये किसी किसी फार्मों पर मैंने देखा है कि फ़ैन नहीं है, आपने फ़ैन भी लगा रखा है और जो मुर्गी के ऊपर चलता हुआ दिखाई भी दे रहा है।
जी। जी।
तो मैं जानना चाहूँगा कि आप अभी फोगर चलाते हैं तो फिर फ़ैन भी चलाते हैं या फोगर आपने अंदर भी लगा रखा है?
नहीं, फूगर भी चलाता हूँ ऊपर वाला भैया, ऊपर वाला, उसके बाद फैन भी चलता है।
जी। जी। मैं फार्म के बारे में अभी एक नया क्वेश्चन ये करूँगा कि मैंने अपने वीडियो बनाने के लिए आपके 4 बल्ब चलाए, लेकिन और मैं कहीं भी जाता हूँ तो अगर मैं बल्ब ऑन करता हूँ तो उनकी पूरी लाइन जो इलेक्ट्रिसिटी की पूरी लाइन गई हुई है, पूरी लाइन में बल्ब जल जाते हैं।
जी। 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 जी।
लेकिन मैंने आपके फार्म पे ये नई एक व्यवस्था देखी है कि आपके हर बल्ब पे एक स्विच लगा है, इसका क्या कारण है?
हर बल्ब पे स्विच लगा है। हमको जितनी ज़रूरत होगी भैया हम उतना जलाएंगे, और जो हमारा लाइट बिल है उसमें हमारी बचत आती है।
जी। बचत आती है।
जैसे हम हमारी जो है 3000 की है तो हमारी 1500 बचत है।
जी, आप लाइट ऊर्जा बचाने के चक्कर में ऐसा किए हुए हैं।
जी। जी भैया,
जी। अच्छा, बहुत बचत आती है।
हमारी इसमें बहुत बचत आती है, बहुत बचत आती है।
किसान साथियों को हमारे ऐसा करना चाहिए।
हर साथियों को करना चाहिए कि ज़्यादा बल्ब जलाने से क्या होता है कि आपको तो उजाला पूरा हो गया, लेकिन आपकी लाइट बिल जो है बहुत ज़्यादा आ रही है।
जी। जी। बहुत ज़्यादा आ रही है। तो लाइट का कनेक्शन आपका कॉमर्शियल है।
कमर्शियल है,
जी। अच्छा, ये वाटर का मैनेजमेंट जो आपने टंकी लगा रखा है अंडरग्राउंड है और टंकी भी फार्म के अंदर है, लोगों का फार्म के बाहर टंकी लगा हुआ है।
अंडरग्राउंड। जी।
मैं देख रहा हूँ आपकी टंकी भी फार्म के अंदर है, ये आप इसका क्या कारण है?
जी। हमारा जो भैया टंकी फार्म के अंदर है, इसलिए दो दुश्मन से कोई मतलब नहीं है। और पहली बात तो ये है कि पानी जो है ठंड एकदम पूरा बनाए रखेगा, और बाहर रहेगा कोई आ गया, कोई दवा जहर डाल दिया।
हाँ हाँ हाँ।
इसमें जो है एक मिनट हम दवा चलाते हैं, एक मिनट सादा पानी चलाते हैं भैया,
अच्छा, दोनों का कनेक्शन एक ही में है।
एक ही में है भैया।
दवा के लिए आप दूसरा चालू कर देते हैं।
उसको बड़ी वाली बंद कर देते हैं, छोटी वाली चालू कर देता हूँ दवा डाल के।
जी।
अब मैं जानना चाहूँगा कि ये जो आपने बर्तन लगाए हैं फार्म पर, या बच्चों की संख्या के हिसाब से लगाते हैं या फिर आपका ऐसा सिस्टम है कि आप इसको कितना भी मात्रा में लगाते हैं?
जी। नहीं, जितना बड़ा आपका फार्म रहेगा उतना ज़्यादा बर्तन लगेगा।
जी।
जैसे इसमें जो है 100 कुछ बर्तन है भैया, 115 बर्तन
जी। जी। और मुर्गियों की संख्या?
और 5000 है।
5000 है।
लेकिन जो है ये जगदीशपुर वाले जो आए थे बनाने के लिए जी, वो जगदीशपुर में सबसे ज़्यादा ही फार्म है भैया, तो वही जो है पूरा जितना जजमेंट बताए उतना उतना लगता गया है।
जी। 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 अच्छा, इंजीनियर साहब जो आए थे उन्होंने जितना लगा दिया और आपको जितना बता दिया आप उसी पर अपना काम कर रहे हैं।
जी। हाँ। जी।
ये सबसे अच्छा है कि आप किसी से अपने अधिकारियों से सलाह लिए हुए हैं और उसको पूरी तरह से फॉलो कर रहे हैं, इसीलिए आपको इससे फ़ायदा भी मिलता है।
जी। हाँ। जी, वही वही लोग बताए कि अंडरग्राउंड कराओगे ये फ़ायदा है, ऊपर से लगाओगे बहुत झाल हो जाएगा भैया तार में, तो इसलिए अंडरग्राउंड सबसे अच्छा है।
जी। जी। अच्छा सर, ये पूछना चाहता हूँ कि आपके अंदर ये मतलब प्रेरणा चाचा जी ने आपको सुझाया, आपने ये फार्म बनाया, कभी आपको ऐसा लगा कि मैं गलत रास्ते पर आ गया?
नहीं, ऐसा हमको नहीं लगा, हम तो बहुत खुश हैं भैया, हम बहुत सुकून में हैं।
जी।
अगर हम बाज़ार में जाके धंधा भी किसी चीज़ का करते और लगाते, मान लो कोई दुकान खोल लेते, हम कस्टमर लगते, इसमें हमारा सुकून, हमें सुकून से बैठे हैं, महीने के महीने हमारा तनख्वाह आती है।
जी। हर हमेशा आती जाती।
हाँ, 40 दिन पे हमारी पेमेंट हो जाती है। जैसे आज उठा बच्चा और तो 3 दिन में 4 दिन में भैया पेमेंट आ गई।
हाँ। जी। अच्छा, हम एक छोटा सा क्वेश्चन और करेंगे। आप 5000 मुर्गियों का फार्म चला रहे हैं और आपकी इसमें कितनी लागत लग रही है?
जी।
आपकी अपनी पर्सनल कितनी लागत लग रही है, क्योंकि आपका कॉन्ट्रैक्ट है और कंपनी की लागत तो मैं नहीं पूछने वाला।
जी। नहीं।
आपकी पर्सनल कितनी लागत लग रही है और आप इससे मुनाफा कितना कमा लेते हैं?
जी जी। हमारी लागत भैया 3 से 4 हज़ार रुपये इसमें लगती है, बच्चा आने के बाद कंपनी का 3 से 4 हज़ार हमारी लग जाती है।
जी। जी।
जैसे चूना हुआ, साफ़ सफाई हुई और थोड़ा मेडिसिन है, जैसे 1000 1,500 का आता है भैया, यही हमारा खर्चा लगता है बस।
जी। जी। बाकी बिजली का बिल जोड़ लेते हैं थोड़ा सा।
बाकी खर्चा सब, अगर बिजली का बिल जोड़ेंगे तो 2,500 से 3 हज़ार वो भी आती है भैया।
जी। इसके बाद आपका मुनाफा कितना होता है, थोड़ा सा हमारे किसान साथियों को ये भी।
हमारा हमारा भैया 70 से 80 हज़ार रुपये 40 दिन में मिल जाता है।
जी। 40 दिन में 70 से 80 हज़ार रुपये आप बचा लेते हैं।
हाँ।
सर, एक छोटा सा क्वेश्चन और पूछना चाहूँगा मैनेजमेंट में, ये जो आप पर्दा लगा रखे हैं, मैं देख रहा हूँ आपका पर्दा एक साइड पे डाउन है और एक साइड पे आपने उठा रखा है।
जी जी।
मैं इसकी पूरी व्यवस्था जानना चाहता हूँ कि पर्दे का उठाने गिराने का क्या सिस्टम है।
जी। जैसे हमारा उस तरफ पेड़ नहीं है भाई, तो इसलिए हमने ये पर्दे को उठा के रखा हूँ, इसको धूप ना आए।
जी। जी।
और इधर जो गिरा के रखा हूँ, इसलिए गिरा के रखा हूँ ताकि जो है उधर से हवा आए और उधर से धूप नहीं आएगी, तो बच्चों को ज़्यादा असर नहीं, हाफेंगे बच्चे जो हाफने लगते हैं तो इससे जो है क्या कहते हैं कि ओजनाई में कम आती है, ग्रोथ कम लेता है।
जी। ग्रोथ कम होती है। अच्छा, किस टाइम पे आप पर्दा उठाते और गिराते हैं?
हम भैया पर्दा जो है जब शुरू शुरू में बच्चा रहते हैं गर्मियों में, तो वही 2 दिन 3 दिन उठाते हैं चढ़ाते हैं बस, उसके बाद पर्दा नीचे डाउन हो जाता है पूरा।
जी। जी। जी।
उसके बाद पर्दा जैसे है ऐसे रहेगा।
ऐसे ही परमानेंट आप पर्दा बना के रखते हैं, उठाना गिराने का रोज़ का कोई सिस्टम नहीं।
हाँ, नहीं कोई नहीं, नहीं रोज़ डेली नहीं है।
जी
और ठंडियों में उठाना है लगाना है, उठाना है लगाना है।
जी, ये सिस्टम आपका पर्दे का है।
जी।
तो हम समझ सकते हैं कि हमारे दर्शक आपसे जो फार्म का मैनेजमेंट आपने बताया इसका वो लाभ उठाएंगे और अपने फार्म पर अप्लाई करेंगे, या जो नए किसान फार्म पर जुड़ना चाहते हैं उनको लागत के बारे में कई बार क्वेश्चन पूछा गया था मेरे से, तो एक मोटी मोटा लागत सर आपको बता दिए हैं। आपके पास इतना अगर बजट है तो आप मुर्गी फार्म 5000 मुर्गियों के लिए फार्म बना सकते हैं। तो सो किसान साथियों, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं और अपने किसान मित्रों तक वीडियो को ज़रूर पहुंचाएं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।